जय श्री महाकाल, जय माँ काली, राधे राधे, जय माता की। आज मैं आपको एक नया टॉपिक लेकर के आई हूँ। वैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कुंडली जागरण के बारे में, कुंडली शक्ति के बारे में। आज मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि जिन लोगों की कुंडली जागृत हो रही होती है या हो गई है, उन सबको शारीरिक और मानसिक क्या क्या लक्षण होते हैं, क्योंकि कई लोग बहुत से इसी भ्रम में रहते हैं कि हमारे ये दर्द हो रहा है, वो दर्द हो रहा है, कि हमें किसी ने कुछ कर ही दिया है। लेकिन अगर जो साधक ध्यान करते हैं, मेडिटेशन करते हैं और जो पूजा पाठ करते हैं, आध्यात्मिक इससे जुड़े होते हैं, उन्हीं को ये हलचल महसूस होती है अपने शरीर में, क्योंकि जैसे ही आप आध्यात्मिक मार्ग में चलोगे, साधना, सिद्धि, पूजा पाठ, मंत्र उच्चारण करोगे तो आपकी kundlinishakti में हलचल होनी शुरू हो जाती है। थोड़ी थोड़ी होती है, जैसे जैसे आप अपनी पढ़ाई करते रहोगे तो जितना जितना ध्यान साधना करोगे उतना उतनी वो बढ़ती जाती है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमारा नीचे, सबसे नीचे रीढ़ की हड्डी के पास आता है हमारा मूलाधार चक्र, सबसे पहले वो एक्टिव होता है। ये मानिए कि वो हमारा स्टोरेज है, वहाँ पे हमारी ऊर्जा इकट्ठी होती है, इकट्ठी होकर के ऊपर सहस्त्रा दल तक चढ़ती है, ठीक है। तो वो सबसे पहले तो वहाँ से स्टार्ट होती है, वही हमारा होता है। फिर वो सहस्त्र दल कमल तक ब्रह्मरंध्र को भेदती हुई जाती है। तो आपको उसमें कई चेंजेस हो सकते हैं, सिर पर भारी भारीपन रह सकता है, कभी कभी उल्टी उल्टी को भी आपकी तबीयत हो सकती है, आपको चक्कर सा भी आना महसूस हो सकता है। अगर आपका गुरु प्रबल होगा, अच्छा होगा, अच्छी तरह से उन्होंने मंत्र दिया होगा आपको, उन केस में आप लगते हो तो आपको ये कुछ तक हद तक संभावनाएँ ये कम होती है। फिर आप जैसे kundlinishakti थोड़ी थोड़ी जागृत होने लग जाती है तो आप देवी देवताओं के भी आपको दर्शन होने लग जाते हैं। फिर इसमें आपको कभी-कभी गर्मी बहुत अधिक महसूस होती है और कभी अत्यधिक ठंड भी किसी-किसी को महसूस होती है, वो अपने शरीर के अनुसार होता है। जो आपका नाभि का भाग होता है वो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दबाव सा महसूस होने लग जाता है। ये सब सिम्टम्स आपको आध्यात्मिक मार्ग और पूजा पाठ करने से होते हैं। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में ये लक्षण होते हैं, उसके बाद थोड़े टाइम बाद आप ठीक हो जाते हो। क्योंकि जब भी कुंडली जागृत करनी है या ध्यान मेडिटेशन करना है तो आपके शरीर में बहुत सी चेंजिंग और बहुत से बदलाव आते हैं और पूरी बॉडी बिल्कुल हिल जाती है। कई लोग तो इन सब चीज़ों से डर के साधना का मार्ग ही छोड़ देते हैं।
वो डर के अगर उन्हें सही ज्ञान ना हो, सही नहीं हो तो वो कुछ दवाइयाँ खाने लग जाते हैं, कोई कुछ इधर उधर भटकने लग जाते हैं। आप इतना मानिए कि आप पूजा कर रहे हैं, आप ध्यान कर रहे हैं, आपके सभी कार्य होते हैं, जैसे आप प्रभु को बोलते हैं वो सभी कार्य आपके बन रहे हैं। सिर्फ आपको शारीरिक कुछ लक्षण जो दिखाई देते हैं, महसूस होते हैं, तो वो आपके कुंडली जागृत होने के भी होते हैं। अगर आपका घर पे भी हालत ख़राब है और आपके कोई भी काम नहीं बन रहे हैं, ऐसा भी कुछ हो रहा है, तो हो सकता है कि हाँ नेगेटिविटी है। लेकिन अगर आपके अकेले ही अपनी समस्या है तो आपके कुंडली जागरण के भी ये लक्षण होते हैं, ठीक है। जब आप ध्यान में बैठोगे तो आपको जब बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद दिखाई देने लग जाएगा ध्यान में, क्योंकि जब भी हम आंखें बंद करते हैं तो हमें डार्क ही दिखता है, अंधेरा ही दिखता है। लेकिन अगर आपको सफ़ेद दिखना शुरू हो जाए तो आप सोचिए कि आप ध्यान की अवस्था में हैं। आपके जो कपाल के ऊपर जो होता है, आपका सहस्त्रदल कमल होता है, वहाँ पे खिंचाव काफ़ी ज़्यादा पड़ने लग जाता है, बहुत खिंचाव वहाँ पड़ता है। तो अनहद अनहद चक्कर अगर आपका जागृत हो जाता है, वो हृदय के पास होता है ना, तो तब भी आपको ये सब सब सिम्टम होने लग जाते हैं। और आपको सूक्ष्म जैसे ईश्वर का स्मरण करते करते जैसे आप सूक्ष्म शरीर से स्थूल शरीर में भी वापस आने लग जाते हो, बहुत सी चेंजिंग होती है। आपका आगे चक्कर फिर जागृत होने लग जाता है। जब भी आपका आगे चक्कर अच्छी तरह से जागृत हो जाएगा, आगे चक्कर वो सेंटर पॉइंट बिंदी जहाँ लगाते हैं वहाँ होता है, वो होने लग जाएगा तो आपको एक ज्योति स्वरूप दिखाई देगा। उसका जो तेज़ होता है ज्योति का, वो सहन करना बहुत मुश्किल होता है। एक वो एक तेज और पुंज प्रकाश पुंज होता है और वो आप उसका तेज नहीं सहन कर सकते हैं। और ये आपका ये व्यवस्था आपको समाधि तक भी लेकर के जा सकती है। और ये स्टेज जब आपकी समाधि की स्टेज होती है, ये आपकी लास्ट स्टेज होती है ध्यान की, तो आपको ये ईश्वर से मिलान करती है। तो ये सभी आपको मैं बता रही हूँ, तो आप इसे समझेंगे और महसूस कर, ऐसा अगर आपके जीवन में होता होगा तो आप सोचिए कि आपकी kundlinishakti जागृत हो रही है और आपका आज्ञा चक्कर भी जागृत हो रहा है, ठीक है। तो ऐसे इस, इसमें ये चेंजेस होती है, भ्रम में ना रहिए। अगर आपको ये सहन शक्ति है, आप ये सब सहन कर सकते हैं, तो आप आध्यात्मिक मार्ग और मेडिटेशन ध्यान साधना अपना सकते हो। अगर आप सहन नहीं कर सकते हो तब आपका बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो तब हम कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि ये चेंजिंग होती है, क्योंकि अब हम लोगों के पास ऐसे ही लोग ऐसे ही लोग आते हैं जो साधना भी करना चाहते हैं, गुरु भी बनाना चाहते हैं, आध्यात्मिक भी करना चाहते हैं, पर दर्द नहीं सहन करना चाहते हैं। तो उसके लिए उनका माइंड हमेशा यही रहता है कि बस हमें आज किसी ने कुछ कर दिया, हमें आज किसी ने कर दिया। अब अगर आप इस तरह सोचोगे तब आप ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आपको आध्यात्मिक मार्ग चुनना है तो ये सोचो कि आपको रोज़ कांटों पे चलना पड़ेगा, रोज़ गरम गरम आग पर चलना पड़ेगा। उसमें अगर आपके पाँव जलते हैं और कुछ भी होता है तो वो अगर आप चुभन सहन कर सकते हो तो आप इस मार्ग को अपनाइए, अदरवाइज़ आप इस मार्ग पर नहीं चल सकते, क्योंकि ये जितना साधारण आपको दिखता है उतना साधारण नहीं होता है, ठीक है। तो बहुत बहुत ऊंचाइयों तक पहुंचने के लिए बहुत बार गिरना भी पड़ता है और बहुत बार उठना भी पड़ता है, तभी आप अपने मार्ग में सक्षम हो जाओगे, ठीक है। तो आपको मतलब कि पता चलना चाहिए कि ये हमारे मतलब कुंडली जागृत हो रही है, बहुत से लक्षण होते हैं। अब मैं कुछ तो आपको बता सकती हूँ, वीडियो के माध्यम से बता ही रही हूँ, कुछ आप लोगों के और सबकी बॉडी के सबके अलग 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 होते हैं, अलग अलग होते हैं। जब इंसान की kundlinishakti जागृत होने लग जाती है, आध्यात्मिक मार्ग में वो अग्रसर हो जाता है, तो फिर उसको लालच कम हो जाता है। ये आप उस साधक या किसी भी गुरु का <clears throat> ये चीज़ आप सबसे पहले नो, नोट कर सकते हो कि वो लालची ना हो। अगर उसका लालच कम है ना तो सोचिए कि हाँ उसे आध्यात्मिक ज्ञान है, आध्यात्मिक शक्तियाँ हैं जीवन निर्वाह करने के लिए। हर कोई चाहता है कि हमें पैसा मिले, लेकिन एक, एक लालच होना एक अलग चीज़ नज़र आती है, ठीक है। तो उनके पास कुछ नहीं है, वो सिर्फ एक खाली उपदेश दे सकते हैं, क्योंकि पहले तो अपने शरीर को साधना पड़ता है ना। अपने शरीर को आप सा, साधक क्या होता है, साधक साध साधना की होती है, साधा होता है उसने अपने, अगर अपने आप को अगर उसने साध लिया, अपने तन को, मन को, अपनी आत्मा को साध लिया, तब वो साधक है। सीधे ऐसे साधक नहीं बनते, बोलने से कुछ साधक नहीं बनते, ठीक है। और फिर आप ये धीरे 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 अभ्यास करते रहेंगे, करते रहेंगे, तो आप लास्ट जो पॉइंट होता है, फिर आप इसमें आप समाधि की अवस्था में भी पहुँच जाते हो। जब आप समाधि की अवस्था तक पहुँच जाते हो तो आप किसी का भी भूत, भविष्य, वर्तमान सब आंखें बंद करके देख लेते हो, दिखाई देता है। अपने आज्ञा चक्कर का जब आपका भेदन हो जाता है, आप आज्ञा चक्कर से आंखें बंद करके सब कुछ, सब दूसरे का सब कुछ देख सकते हो, बिल्कुल पारदर्शी, बिल्कुल आमने सामने जैसे देखते हैं, जैसे पिक्चर देखते हैं वैसे देख सकते हो आप किसी का। ये वो काम होता है और ये होता है और होता ही है, तभी साधक आप लोगों के बारे में सब कुछ बताते हैं, तभी नेगेटिव पॉजिटिव शक्तियों को देख लेते हैं, तभी आपकी <clears throat> ये पैरानॉर्मल वर्ल्ड की जितनी भी समस्या जो भी कुछ होती है उनको हल करते हैं। तो ये साधक करते हैं, क्योंकि कई लोगों के तो होते हैं पहले से ही भी कुछ चक्कर जागृत हुए होते हैं, कईयों की किसी किसी के ऊपर देवी आ जाती है तो वो जो देवी देवी और देवता कोई भी आता है, वो इष्ट होता है, वो स्वतः ही अपने बच्चे का मतलब कुंडली जागृत करवा देते हैं या कोई पॉइंट आज्ञा चक्कर या कुछ भी खोल देते हैं कार्य करवाने के लिए, पर कईयों को बहुत मेहनत करनी पड़ती है। हर एक, प्रत्येक के साथ नहीं होता ऐसे, प्रत्येक के साथ नहीं होता। फिर आप कहीं भी जाओगे तो आप जो ऐसा व्यक्ति होता है वो एकदम भांप लेता है कि यहाँ नकारात्मक ऊर्जा है कि सकारात्मक ऊर्जा है। ये जो सामने मेरे व्यक्ति बैठा है इसमें नकारात्मक नेगेटिविटी कितनी है और कितनी मात्रा में है, वो देख लेता है। वो जो जहाँ बैठा होगा वो वहीं से ही उसको हील कर लेगा। जब इतनी उच्च कोटि का जब साधक बन जाता है ना तो उसके उसके पास जाने की ज़रूरत ही नहीं होती। अगर उन्हें पता है कि वो इस स्थान पर है, इस नाम का व्यक्ति है या वो चेहरा उसका देखता है, जानता है, तो वो अपने आप जहाँ बैठा है वो वहीं से उसको हील कर देता है और उसको आराम वहीं पे लग जाता है। ये बहुत उच्च कोटि के जो साधक होते हैं, बहुत अच्छे, जिनका परमात्मा के साथ अच्छी कनेक्टिविटी होती है, वो हर जगह जहाँ भी कोई मनुष्य बैठा हुआ है वो वहीं को, वहीं उसको बैठे को ही ठीक कर देता है। ये इतनी पावर रखता है उच्च कोटि का एक साधक, ठीक है। तो बाकी तो सारे मैं आपको लक्षण बता ही चुकी हूँ। बाकी हाँ, मेन मेन जो मेरे साथ संभव होते हैं मैं तो वो बताती हूँ और ये सब सच्ची होते हैं। और मैं भी इसी तरह देखो लोगों को हील कर लेती हूँ, सब कुछ कर लेती हूँ। मैं भी इतना नहीं कह सकती कि मैं बहुत ज़्यादा वो हूँ, लेकिन मैं, मेरे लिए बहुत टफ नहीं है किसी का, किसी को हील करना या किसी की प्रॉब्लम वो सॉर्ट आउट करना। हज़ारों होती है और होती है सिर्फ ये ध्यान के माध्यम से, ठीक है। बाकी ब्रह्म मुहूर्त में आपकी आँख खुलनी शुरू हो जाती है, ये भी एक लक्षण होता है। और खुद ही स्वतः ही आपको कभी अलार्म नहीं लगाना पड़ेगा, कोई कुछ नहीं लगाना पड़ेगा। जब आपकी शक्तियाँ आपके साथ कनेक्ट होगी या कनेक्टिविटी आपकी बन चुकी होगी तो वो आपको आकर के स्वतः ही उठाएगी, अपने आप उठाएगी और आप उठोगे भी और आपको आलस भी नहीं आएगा। आप उठोगे, एकदम उठोगे जैसे कि आपको किसी ने झटका दिया और कहा बाकायदा कि उठो उठो उठो, तो फिर आपको ऐसे ही लगेगा और ख़ुद ऐसी एनर्जी महसूस हो जाएगी उस टाइम आपको कि आप उठोगे, आपका आलस्य कम हो जाता है जीवन में, बहुत आलस्य कम हो जाता है। फिर आपको जिज्ञासा रहती है जानने की, आध्यात्मिक मार्ग में से जुड़ने पर फिर आपको इस लाइन की जिज्ञासा रहती है। और अगर आप हर टाइम यूट्यूब में या कहीं इधर उधर बुक्स में इधर उधर कहीं निरंतर ढूंढ रहे हो ना ये सब कि क्या होता है क्या होता है, तो आप सोचिए कि आप प्रभु के इस मार्ग में अग्रसर हो रहे हो, आपकी kundlinishakti में हलचल होनी शुरू हो गई है। तो ये सब फिर सिम्टम होते हैं। अब जैसे आपकी अपनी आत्मा का संदेश दूसरे तक पहुंचा सकते हो। मुझे कितनी बार ऐसे होता है, कितनी बार ऐसे होता है, मैं इतनी बिज़ी होती हूँ, इतनी बिज़ी होती हूँ ना, तो मैं जैसे भजन लिख रही हूँ या कुछ भी लिख रही हूँ ना, और मेरा मन हो रहा है कि मैंने फ़ोन करना, फ़ोन करना, इनको फ़ोन करना, उनको फ़ोन करना, और जिसको ही मैं सोचती हूँ ना कि मैंने इनको फ़ोन करना, चलो अभी करती हूँ पाँच मिनट में। मेरा संदेशा एकदम उनकी आत्मा तक पहुँच जाता है और मुझे तुरंत उनका फ़ोन आ जाता है, जिसका भी मैं सोच रही होती हूँ ना समय की मुझे वो रहता है, अभाव रहता है, तो फिर मैं सोचती हूँ कि चलो अभी करती हूँ, चलो अभी करती हूँ, थोड़ी देर में करती हूँ, और तुरंत मुझे उनका फ़ोन आ जाएगा और आ जाएगा, क्योंकि इतनी मतलब आपके अंदर इतनी हाई वो हो जाती है आपकी आत्मा की फ्रीक्वेंसी कह सकती हूँ मैं इसको, जो कि एकदम से वो दूसरे तक आपका संदेश उसकी आत्मा को जा कर के टच करके उसको आपकी याद दिला करके एकदम आपको कहेगी कि हाँ वो करे। तो ये बहुत सी बातें होती है, ये जो मैं आपको बताती हूँ ये अपने अपने सबके एक्सपीरियंस अपने अपने होते हैं। यूट्यूब में अगर आप इससे रिलेटेड और वीडियो भी देखेंगे सबके अलग अलग होंगे, अपने अपने भांति भांति के होंगे और प्रत्येक मनुष्य के अलग अलग होते हैं। मैं तो हद से ज़्यादा हद से ज़्यादा मैं कह सकती हूँ कि 90 परसेंट मैं आपको अपने ही एक्सपीरियंस बताती हूँ, क्योंकि मुझे नहीं पता किसी के साथ क्या होता है क्या नहीं होता है। तो मेरे साथ ऐसे होता है। तो अगर आप मुझे अपना आइडल समझते हो, मुझे अपना गुरु समझ रहे हो, कुछ भी आप मुझे अपना समझ रहे हो, मुझे फॉलो कर रहे हो और मेरे चलाए मार्ग पर अगर आप चल रहे हो, तो आपको ये अगर ऐसे सब कुछ होता है तो आप इन चीज़ों से नहीं डरिए और ये सोचिए कि आप सही मार्ग पे जा रहे हो, सही दिशा पे जा रहे हो। मैं इसी करके आप लोगों को नॉलेज देती हूँ कि हर टाइम हर टाइम ये ही ना सोचा करिए कि हमें किसी, जब आप ध्यान मेडिटेशन कर रहे हो, चालीस मिनट से ज़्यादा बैठ रहे हो, तो ऑब्वियसली आपके शरीर पर ये सब कुछ होगा। तो मेरा बताना आपको फ़र्ज़ है, है ना। बाकी आपका समझना, आप उसको कितना समझते हो, कितना जीवन में फॉलो करते हो, तो वो मैं मैं नहीं जान सकती। और बाकी मैंने आपको सभी बताई है। बाकी आपका जो दूसरों पर प्रभाव होता है वो भी अच्छा पड़ने लग जाता है, आपकी वाणी में तेज आता है, चेहरे पे तेज आता है। आध्यात्मिक तेज एक अलग होता है और एक मेकअप का तेज एक अलग होता है। आध्यात्मिक तेज़ का मतलब ये होता है कि बात वो नहीं होती कि हाँ आप की स्किन चमक रही है या कि आप गोरे लग रहे हो या आप ऐसे लग रहे हो। आपकी जो आँखों की चमक होती है ना, जो आपकी पुतलियों की चमक होती है, वो इतनी चमकदार होती है कि अगर जैसे आपका कोई चेहरा देख रहा है ना नज़दीक से, तो उसका दिल करता है कि आपके चेहरे को वो देखता रहे, देखता रहे। वो आँखों की चमक होती है, वो चमक इतनी तेज़ होती है वो दूसरे को भी मतलब कि ऐसे कर देती है। तो उनका चेहरे पर से मतलब कि नज़र नहीं हटती, वो लक्षण होते हैं उस चीज़ के। वो एक आँखों की चमक होती है, वो एक आपकी पुतलियों की चमक होती है, उस वो चमक होती है। आपने सुना है ना, बहुत से लोग कहते हैं आपके चेहरे पे बहुत चमक है, आपका ऐसा है वैसा है, बोलते हैं ना लोग। तो वो चमक ये नहीं होती, चमक तो आप आज कुछ भी लगा लो, मेकअप करवा के आ जाओ आप, है ना, फिर आप फेस को उसको धोते हो तो आप देखो फिर कैसे नज़र आते हो, ठीक है। उसके बाद आप बहुत कुछ लग जाता है चमक के लिए, तो हाईलाइटर लग जाते हैं, ये लग जाते हैं, वो लग जाते हैं, तो वो चमक नहीं होती है, आँखों में होती है चमक। चमक आँखों की होती है। जो तेज़वान होते हैं, ज्ञानवान होते हैं, जो वो इस चीज़ को देख लेते हैं, वो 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 माथे की चमक होती है, आपकी मा, माथे की चमक होती है, आपकी आँखों की चमक होती है, वो आपकी बहुत बढ़ जाती है। तो उसका ऐसा लक्षण होता है जैसे आप किसी से बात करेंगे तो वो आपकी बात को सुनेगा, उसको दिल करेगा कि मैं इसको देखता रहूँ और उसकी बात को सुनता रहूँ, तो वो वो चमक होती है। तो अगर ये सभी लक्षण आपके जीवन में होते हैं और आपके साथ ये सब हो रहा है तो आप इसमें डरे नहीं और ये सोचे कि आप भक्ति के मार्ग में अग्रसर हो चुके हो और आपका जीवन है जो आगे सुचारू रूप से चलेगा। और अगर आपको ये सभी लक्षण हो रहे हैं तो आप ये सोचिए कि आपकी कुंडली जागृत हो रही है और आप एक अच्छे मार्ग पर जा रहे हो और आपको एक दिन आप समाधि की अवस्था तक भी जाओगे, आप सभी कुछ कर लोगे। मेहनत बहुत ज़रूरी है इसमें, मेहनत बहुत ज़रूरी है, पेशेंस बहुत ज़रूरी है। आपको पेशेंस रखनी पड़ेगी और डरना नहीं पड़ेगा, घबराना नहीं पड़ेगा। ये दर्द होगी, वो दर्द होगी, कुछ नहीं है। ये शरीर हमारा पंचभूतों से बना हुआ है, इसने मिट्टी में मिलना है, दर्द सहने की आदत डालिए। अगर किसी ने ध्यान का मार्ग चुनना है, भक्ति मार्ग अगर चुनना है और इस लाइन को चुनना है और अच्छा और प्रबल साधक बनना है तो समय दीजिए, दो चार पाँच साल का। देखिए मैं तो इतना कह सकती हूँ, कम से कम बीस साल तो <laughs> एक अच्छे साधक बनने के लिए बहुत बहुत ज़रूरी है, जो एक टॉप क्लास का साधक बनता है। पर फिर भी बारह साल तो इतने हैं कि बिल्कुल हार्ड तपस्या, सब कुछ जान जाओगे, सब कुछ क्या है क्या नहीं सब जान जाओगे, तो बारह साल तो इतने ज़रूरी है कि जिसका कुछ नहीं है। तो मुझे भी अभी दस साल हुए हैं, दस साल में भी मैं आपको ये, ये भी नहीं बता सकती कि अभी तक क्या जाना है और क्या अभी जानना बाकी है, ठीक है। जितना मैंने जाना है उतना मैं आपको बताऊंगी। तो ये बड़ा लंबा पीरियड होता है, इतना छोटा नहीं होता है। और एकदम से कोई इस मार्ग में चलता है तो बीमार होने के चांसेस होते हैं, तो कोई बात नहीं है, प्रभु का दामन पकड़ोगे तो अगर बीमार करेंगे तो हमारे अच्छे के लिए ही करेंगे, बुरे के लिए नहीं करेंगे, ठीक है। तो डरने की आवश्यकता नहीं है। और एकदम ऊर्जा में आओगे, बैठोगे तो हलचल बॉडी में होती होती है, होती होती है। तो इसमें वही लोग इस मार्ग को चुने जो जिनकी will power strong है, ठीक है, जो सोच समझ सकते हैं कि नहीं होता है ऐसा, है ना। मैं अपने वीडियो की बात नहीं कर रही, आप इस चीज़ को, इससे रिलेटेड आप कहीं भी सर्च कीजिए, आपको यही नॉलेज मिलेगी और आपको पता चलेगा कि हाँ ये सब होता है, ठीक है। तो मेरा आपको बताना फ़र्ज़ था। तो अगर आपको ऐसे कोई भी लक्षण होते हैं तो आप समझिए कि आपकी कुंडली जागृत हो रही है और आपको डरना नहीं है और इस मार्ग पे आपको अग्रसर रहना ही रहना है, ठीक है। तो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया।
होगा। और जय श्री महाकाल, जय महाकाली। मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ऑल का बटन ज़रूर कीजिए। आप ऑल का बटन अगर करते हो तो नोटिफिकेशन आपको आएगा और नोटिफिकेशन आएगा तो आप तुरंत मेरी वीडियो को देख सकते हो। और आप, मुझे उम्मीद है कि आप ये सब अपने जीवन में फॉलो करोगे, ज़िंदगी में डरोगे नहीं, आगे बढ़ोगे। माता रानी महाकाल आपकी रक्षा करेंगे, समस्त देवी देवताओं का आपको आशीर्वाद होगा, आप अपनी कुंडली जागृत करोगे। जय माता की।